वेल्कम टू अंजिना थानकी इस किचिन हाई मॉम हाई क्या हो रहा है आज बन रहा है एकड़म देशी काठ्या वाड़ी गुवर फली का सब्ची वाउ ओके उसके लिए मैंने यहां पे गुवर को कट छोटे-छोटे कट कर लिये हैं हाँ और दो के रेडी रखे हैं ओके अधी चमच हल्दी पाउडर दो चमच चिल्ली पाउडर देर चमच दनिया और जीरा पाउडर मिक्स है ओके तो सब मॉम यहीं पे कट लेना है हाँ जी सारा मसाला यहीं पे हो जाएगा नमक डाल देंगे स्वाज की अनुसार अभी यह सब हम अच्छी तरह से मिला लेंगे ओके थोड़ी सी डिफ्रेंट स्टाइल में है तो बहुत ही टेस्टी सबजी बनती है जी अभी दो कली लसुन की लिए है वो इसके उपर हम डाल देंगे और अभी करेंगे सबजी का तड़का ओके अब यहां पर मैंने एक कुकर ले लिया है और ऐसा वाला दो चमच बढ़के या फिर मीडियम चार चमच बढ़के हम ओईल लेंगे ओके ओईल गरम हो चुका है आदी छोटी चमच राई डालेंगे एक छोटी चमच अजवाईन डालेंगे यह है असली स्वाद काट्या वाड़का अजवाईन का बहुत ही अच्छा तेस्ट आता है गुवासली के सबजी में थोड़ी सी हींग डालेंगे और यह जो उपर लेसुन रखा है ना वह पहले तड़का करते हुए सारा गुवाद इसमें डालेंगे मिक्स कर लेंगे पनी डालेंगे गुवार्डूबे उसमें कुकर का जखन लगा के तीन सीटी बजाएंगे कुकर की सीटी बज भी गई है सबजी अपना अच्छी तरह से पक गया है अभी हम इसे दनियापती से गार्निश करेंगे और फिर इसे बजरी की रोटी के साथ वाव और गुंदा की काच्छी के साथ खाएंगे तो यह रेसिपी को आप भी बनाएंगे असली काच्छी आवाडी देशी सबजी बनाके खाएंगे बहुत ही मजाएरा बहुत ही तैस्टी सबजी बनती है और हमारी चैनल को लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब कर दिजिए थेंक्यू थेंक्यू